Honasa, यहाँ पर आप देख रहे हैं दो दिनों से बड़ी तेजी आ रही है। सडनली इसमें क्या हो गया, ये क्यों बाजार के रेडार पर है? आज भी देखिए करीब साढ़े आठ परसेंट की गेंस के साथ ट्रेड कर रहा है। एक बार नूपुर से जानते हैं। नूपुर बताइए इस पर क्यों करना है फोकस?
बिल्कुल, अब यहाँ पे खबर आती हुई देखिए जिसकी वजह से बैक टू बैक दूसरे दिन इतना बड़ा मूव देखने को मिला है और दो दिन में स्टॉक करीबन 12 परसेंट ऊपर भी है। कंपनी की एक सेगमेंट है डर्मा कंपनी, जो कंपनी का एक दूसरा ब्रांड है जो एक्वायर किया था हाल ही में, उसकी एनुअलाइज्ड रेवेन्यू रन रेट 500 करोड़ से ज़्यादा होती हुई दिखी है। मामा अर्थ जो कंपनी का फ्लैगशिप ब्रांड है उसके बाद ये दूसरा ब्रांड बना है जिसकी रेवेन्यू रन रेट 500 करोड़ के पार जाती हुई नजर आ रही है। सबसे बड़ा कंसर्न इस कंपनी के लिए यही था कि लगातार कंपनी एक्विजिशन करती है ब्रांड्स को लेकर और फिर उन्हें एक्सपैंड करना एक बड़ा सवाल यहाँ पे उठता है। उस पर जो कंपनी ने काम किया है स्ट्रैटेजिकली, फाइनेंशियली, जो ट्रैक यहाँ पर रिकॉर्ड दिखा है डर्मा कंपनी का और 500 करोड़ से ज़्यादा का रेवेन्यू रन रेट आ रहा है, वो पॉजिटिवली देखा जा रहा है। Jefferies की तरफ से भी देखें तो यहाँ पे भरोसा बढ़ते हुए दिखा है। इनफैक्ट एक और चीज़ सामने आई है कि पीयर्स जो इस सेगमेंट में है, डर्मा कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं, वो सेगमेंट के जो दूसरे प्लेयर्स हैं उससे कंपनी काफ़ी आगे निकल चुकी है, क्योंकि इस सेगमेंट में नॉर्मली रेवेन्यू रन रेट 100 से 150 करोड़ के आसपास होता है, उससे आप पीछे छोड़ के 500 करोड़ के रन रेट पे पहुंचती हुई दिखी है कंपनी। Jefferies का भी भरोसा यहाँ पे बढ़ते हुए नजर आ रहा है। बाई की रेटिंग है उनकी और उन्होंने लक्ष्य पाँच सौ नब्बे रुपये का दिया है। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट यहाँ पे ध्यान में रखना है, करीबन 50% इक्विटी जो लॉक इन में है वो दो तारीख के दिन, 2 मई के दिन ओपन अप हो जाएगी, तो शायद यहाँ पे थोड़ा इम्पैक्ट देखने को मिले। लेकिन पॉजिटिव न्यूज़ है कंपनी की तरफ से, डर्मा कंपनी दूसरा ब्रांड बन चुका है जो 500 करोड़ से ज़्यादा रेवेन्यू कर रहा है एनुअली।
हम्म, तो लगातार दो ब्रांड ऐसी हो गई जो 500 करोड़ से ज़्यादा का बिजनेस मामा अर्थ को करके दे रही है और उसके दम पर स्टॉक 9% भाग रहा गजब ही है भाई साहब, जो भाग रहे हैं मतलब अनाप शनाप ही भाग रहे हैं, बड़ी तेजी होती दिख रही है। चलिए बढ़िया एक्शन है, लेकिन इसमें।